दमश्कार दोस्तों मेरा नाम है दरपन और आप देखे रहें रहें 24 न्यूज दोस्तों आज निफा का 23 स्थापना दिवस है जिसको लेकर आज यहाँ पर एक कारेक्रम जो है फिलाल किया गया है और आप सभी से निवेदने वीडियो को जादा से जादा शेयर जरूर करें न क्योंकि पिछले 23 वर्षों से लगातार जैसे की कहीं रगदान शीविर जो है वो लगा चुका है और च्छे वर्ल्ड रिकोर्ड आज तक जो है वो निफा के बनाए जा चुके हैं तो फिलाल सीधा बात करने का प्रयास करते हैं प्रित्पाल पन्नु जी से और उससे पहले जो है एक पोधार ओपन करके समाज में एक अच्छाई जो है फिलाल उसका एक मैसिज भी देना चाहेंगे तो फिलाल इस वीडियो को जादा से जादा शेयर जरूर करें आपको फिर बता देगा तो आप देख सकते हैं निफा के स्थापना दिवस पर जो है पोधार ओपन जो है वो भी फिलाल किया जा रहा है और लगबग तईस्वा स्थापना दिवस जिसको लेकर आज सभी निफा के जितने भी लोग हैं और साथ में जो संचालक हैं की बात करें जरूरत मत प्वधे कर जो है लोगों को भी एक निफा की जो भी लब्दियां रही है वो भी हम फिलाल जानने का प्रयास करें आप सबी से प्रिल करेंगे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें सर चैया कुछ बताना चाहेंगे आज 23 सथ किरनाल एक छोटे से शहर से यह अभियान शुरू हुआ था निफा का और आज जो है देश के 28 राज्यों के इंदर शाषित प्रदेशों में निफा पहुंच चुकी है हमें गर्व होता है जब हम कहीं जाकर बताते हैं कि हम दानवीर कर्ण की नगरी से आए हैं हम उस नगरी क कि चंशो प्राफ्त हुई जहां कलंदर साब का स्थान है यह सारी बाते जब पूरे देश में जाकर बताते हैं तो हमें गर्व होता है कि हम अपने शहर का नाम पूरे देश ही नहीं दुनिया में लेकर जा रहे हैं तो आज निफा जो है पूरे देश और दुनिया में काम क व्यक्तिकत रूप से कईओं को मिले हैं लेकिन संस्था के रूप में पूरे नौर्थ इंडिया में एक संस्था जिसको आज तक सम्मान मिला है राष्टिय हुआ पुर्सकार जो राष्टपदी से मिलता है तो यह सारी उपलब्दियां जो है यह सारे एक टीम बर के जो निफा की सुषक टीम है जो हमारे यूँआ साथी है उसके साथ जो हमारे लाइफ मेंबर, पैरटर्ट मेंबर जो हमें अशीरवा दिते है इस लाके के जो संत महापुर्ष हैं जो दार्मिक अध्याद्मिक हस्तियां हैं उनकी जो व्लैसिंग्स हमें मिलती हैं देश का जो करना बाकी है अभी तो हम आगे बढ़ रहे हैं लेकिन एक वट व्रिक्ष बढ़ने की और जो निफा अगरसर है यह सब के स्यूक्त प्रयासों से सब के सयोग से और सब का साथ देने से से ही संबभ हो सका है अभी आने वाले समय में हमारी बहुत सी प्लैनिंग है दो जल पच्चिस के अंदर जो है निफा की सिल्वर जूबली जो है वो मनाई जानी है पीछे जब हमने अपना एन्वल डे फंक्शन किया था तो मारणिय मुख्य मंतरी जी उसमें मुख्य आती थी मंच्च से की थी कि शिल्वर जूबली से पहले पहले हम निफा को एक प्लोट जो है वो देंगे आप बर ये तो हमने बरवी के इंदर हैं चाहे मानो सिवा संग में चल रहा है यहां डिराकार सिवा में चल रहा है यह सबी से लोगों को युवाओं को अध्यात्मिक बनने की प्रेरना मिल रही है जब बड़े अच्छी बातर बहुत जरूरी भी है हम एक युवा विकास के अंदर एक कैसा बनाना चाहते हैं जहां से देश के युवाओं को राष्ट के साथ जुड़ने की प्रेरना मिले दरम जाती से उपर उठकर राष्टिया एक तौर समाज की बात करने वाड़े युवा नेता बनकर यहां से जाएं एक हमारी यह आने वाले समय में हैं दूसरा जो है वहारा मन में एक बावना है कि 2025 में हमारी सिल जूबली आ रही है 25 साल पूरे हो जाएंगे जो बोध़ा एक मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा फेस्टि देश के हर गाओं तक निफा पोँचे रही है कैसे हम करेंगे उसको क्या उसकी रूप रेखा रहेगी वह जल्दी आप लोगों से शेयर करेंगे लेकिन हमारा मक्सित है कि निफा वह देश के हर गाओं तक पहुंचे और निफा कैसा वटवरिक्ष है संस्थान बन जाए कि वो हमारे नामों पर डिपेंडना हो अब भी अगर आप देखेंगे तो जो नेशनल प्रेजिनेंट है वो वेश्ट बंगॉल से हैं मेश्ट देवराय जी हमारी जो जनरल सेक्टरिया बनाई गी है इस बार वो करनाटका से हैं डक्टर आश्वनी शेटी हैं हम लो लोग ना भी रहें तो आने वाली यूआ पीडी के लिए हम इतना शक्त जो है वह संस्था को बना दें कि वह संबाले और वह इस मक्सद को लेकर जैसे रोटरी लाइंस यह चल रहे हैं इनको बनाने वाले जो हैं इस दुनिया से रुकसत हो गए लेकिन यह संस्था चल रही कि वह आते रहें वह इसके मेंबर बनते रहें और इसको संबाल कर देश और राष्ट की और समाज की बात करते रहें तो फिलाला आप सबी से निवेदन हैं इस वीडियो को जादे से जादा शेयर जरूर करें नीफा की उपलब्दियां काफी समय से हैं और काफी अच्छी भी हैं लोगों के लिए कई तरह की जो सेवाएं हैं वो निफा की तरफ से लगातार पिछले 23 वर्शनों से दी जा रही हैं जिसमें रगदान शिविर से लेकर करोना के समय के अंदर भी और ऐसे नजाने कितने सारे लोग हैं जिने जो है समाज में बहुत सारी चीजों की ज प्रदद करने वाला नहीं होता है तो आप सभी से निवेदेना है वीडियो को जादा से जादा शेयर जरू करें और दो साल बादी निफापनी जो है सिल्वर जूबली जो है वो फिलाल मनाएगा तो फिलहाल सभी से कहना चाहेंगे कि ऐसे ही समाच के अंदर अपना कोई न को जरूर दबाए ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक